दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel the honest में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे Kathua की 10 सबसे खूबसूरत जगहें। दोस्तों इनमें से कुछ जगहें काफ़ी खूबसूरत हैं, कुछ जगहें काफ़ी एडवेंचरस और दोस्तों कुछ जगहें काफ़ी धार्मिक हैं जहां पर हर साल बहुत से श्रद्धालु आते हैं। और दोस्तों चलिए वीडियो को जल्दी ही शुरू करते हैं और दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए वीडियो को जल्दी ही शुरू करते हैं। नंबर पहला Sukrala Mata. दोस्तों Sukrala Mata हिंदू देवी सुकराला देवी जी का मंदिर है जो कि Kathua में है। ये धार्मिक जगह लगभग 3500 फीट की ऊंचाई पर है और दोस्तों ये मंदिर एक छोटी पहाड़ी की चोटी पर स्थित है। इसे कुछ हिंदू शारदा देवी के अवतार से भी मानते हैं। लोगों का ये मानना है कि देवी ने खुद को एक पत्थर के टुकड़े पर अपना एक निशान बनाया है। देवी को एक पीतल के शेर जिसका सर चांदी का है वहां बैठा देखा जा सकता है। इस मंदिर तक पहुंचने के लिए आपको 50 से 60 सीढ़ियां चढ़कर जाना होता है। नंबर दो Ranjit Sagar Dam. दोस्तों ये डैम Kathua और पठानकोट से लगभग 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये डैम रावी नदी पर है। इस डैम का 60% हिस्सा जम्मू के Kathua में आता है और बाकी का 40% हिस्सा पठानकोट में आता है। ये डैम लगभग 600 मेगावाट तक की बिजली पैदा करता है। इस डैम को उन्नीस सौ इक्यासी में बनाना शुरू करवाया था और दोस्तों इसे 2001 में जाकर ओपन किया गया। और दोस्तों ये काफ़ी बड़ा डैम है जो कि एक मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शन है Kathua की। नंबर तीन Mata Bala Sundri. Mata Bala Sundri जी का मंदिर Kathua से लगभग 13 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। दोस्तों लोगों का ये मानना है कि एक बार एक ब्राह्मण अपनी सिकल यानी अपनी दराती से घास को काट रहा था, तभी उसकी दराती जाकर एक पत्थर पर लगी और दोस्तों उस पत्थर में से खून आना शुरू हो गया। उसी दिन रात को ब्राह्मण को एक सपना आया और सपने में उसे एक आवाज़ सुनाई दी जो कह रही थी कि उस पत्थर की स्थापना एक बरगद के पेड़ के नीचे कर दी जाए। उस पत्थर को देवी का ही एक रूप मानकर उसकी स्थापना बरगद के पेड़ के नीचे कर दी गई। तभी से वहां पर एक बाला सुंदरी नाम का मंदिर भी बना दिया गया। और दोस्तों बाला सुंदरी माता पार्वती माता का ही एक अवतार है। नंबर चार Purthu Beach. Purthu Beach जो कि मिनी गोवा के नाम से काफ़ी मशहूर है, ये एक बहुत ही खूबसूरत बीच है जो कि एक बहुत ही बड़ी बीच है। यहाँ बहुत से खजूर के पेड़ लगे हुए हैं जिसकी वजह से ये बीच काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। यह रावी नदी के किनारे है जहाँ पर बहुत से टूरिस्ट इसे देखने आते हैं और रावी नदी के किनारे नहाते हैं और पिकनिक स्पॉट भी ये बहुत ही अच्छा है जहाँ पर लोग पिकनिक भी मनाते हैं। नंबर पाँच Gurudwara Singh Sabha. दोस्तों Gurudwara Singh Sabha Kathua शहर के बीचों बीच बना एक गुरुद्वारा है जो कि सिखों का एक धार्मिक केंद्र है। दोस्तों ये जगह गुरुद्वारा चौक के नाम से भी काफ़ी मशहूर है। यहाँ एक सिख मिशनरी कॉलेज भी है। सिखों का सबसे मशहूर त्यौहार गुरुपुरब भी यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से मनाया जाता है। यहाँ पर कीर्तन और अन्य कार्यक्रम भी बहुत ही अच्छे से किए जाते हैं। ये गुरुद्वारा Kathua की एक मेजर टूरिस्ट अट्रैक्शन है। नंबर छः Bani Valley. दोस्तों बनी घाटी एक छोटी सी घाटी है जो कि बयालीस सौ फीट की ऊंचाई पर ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के बीचों बीच स्थित है।
यहाँ पर सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा स्नोफॉल होता है। ये जगह Kathua District में है, जो कि मिनी कश्मीर के नाम से भी काफ़ी मशहूर है। यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट आते हैं। इस जगह में बड़े बड़े घास के मैदान, बहती हुई सुंदर नदियाँ और घने जंगल भी हैं, जिसकी वजह से ये जगह काफ़ी एडवेंचरस लगती है। नंबर सात, Sarthal. दोस्तों Sarthal एक बहुत ही खूबसूरत जगह है, जो कि Bani Valley से लगभग 20 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर बहुत ही बड़े बड़े घास के मैदान हैं और यहाँ पर बर्फ से ढके हुए काफ़ी ऊंचे ऊंचे पहाड़ भी हैं। ये जगह काफ़ी शांत है, जहाँ पर पहुँचने पर आपको बहुत ही ज़्यादा सुकून मिलता है। ये जगह भद्रवाह और हिमाचल से कनेक्टेड है। नंबर आठ, Atal Setu Bridge. दोस्तों Atal Setu Bridge 592 मीटर लंबा एक केबल स्टेड ब्रिज है, जो कि रावी नदी पर बनाया गया है। यह ब्रिज जम्मू कश्मीर और पंजाब को आपस में जोड़ता है। इस ब्रिज का एक एंड Kathua में और दूसरा एंड पठानकोट में है। यह एक बहुत ही बड़ा ब्रिज है, जिसे देखने बहुत ही ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं। दोस्तों इस ब्रिज का उद्घाटन 24 दिसंबर 2015 में किया गया था। इस ब्रिज का नाम अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर रखा गया है। नंबर नौ, Jodiyaan Di Mata. दोस्तों ये मंदिर जम्मू के Kathua District में है, जो कि Kathua की तहसील बसोली से लगभग 40 किलोमीटर दूर शीतल नगर में है। यह मंदिर बंजाल की पहाड़ियों में है, जो कि शीतल नगर से 4 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। बंजाल से इसकी ऊंचाई लगभग 7000 फीट है। इस मंदिर के अंदर शीतला माता जी की मूर्ति स्थापित है, जिसके दर्शन करने बहुत से श्रद्धालु यहाँ आते रहते हैं। नंबर दस, Narsingh Ji Temple. दोस्तों Narsingh Ji Temple एक बहुत ही पुराना मंदिर है, जो कि भगवान नरसिम्हा जी का मंदिर है। भगवान नरसिम्हा जी विष्णु भगवान के ही एक अवतार थे। यह मंदिर Kathua के घगवाल शहर में है। यह मंदिर लगभग 1600 साल पुराना है। इस मंदिर में भी बहुत से लोग यहाँ पर आते हैं और भगवान नरसिम्हा जी की पूजा करते हैं। और दोस्तों ये मंदिर भी एक बहुत ही अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है। तो दोस्तों ये थी Kathua की 10 सबसे खूबसूरत जगहें जहां पर हर कोई जाना पसंद करता है। दोस्तों आप भी इस जगह पर ज़रूर विजिट कीजिएगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर ऐसे ही बना रहना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत ही जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।